तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle पे। और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं MPPSC 2023 के लिए सामान्य विज्ञान पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में। तो ऐसे तथ्य जिनसे अधिकांशतः सामान्य विज्ञान आधारित प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो देखें जो सबसे पहला तथ्य है उसकी तरफ, तो वह है कि किसी भी समय अंतराल में वायुमंडलीय दाब के परिवर्तनों को कागज पर अंकित करने वाला यंत्र जो है बैराग्राफ कहलाता है, जबकि गैस दाब, गैस का दाब ज्ञात करने का जो यंत्र है उसे मैनोमीटर कहा जाता है, जबकि प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम आर्यभट्ट है। और जो वर्षा की बूंदें होती हैं ये पृष्ठ तनाव के कारण गोल हो जाती हैं, जबकि जो फर्मी होती है ये नाभिकीय त्रिज्याओं को मापने का मात्रक है और एक फर्मी बराबर दस की घात में पंद्रह माइनस पंद्रह होता है। ठीक है, इसके अलावा ये जो क्या कहते हैं नॉट है, ये नॉट जो है समुद्री जहाज की गति मापने का मात्रक होता है, जहां एक नॉट बराबर अठारह सौ बावन मीटर प्रति घंटा। जबकि वायुमंडलीय दाब की बात करें तो वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से नापा जाता है और जो पानी का अधिकतम घनत्व है वो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। इसके अलावा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है और यह दिन जो है रमन प्रभाव के प्रकाश में आने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन सी वी रमन को सन उन्नीस सौ तीस में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब बात करें तो अल्टीमीटर की, जो कि एक यंत्र है जिससे विमानों की ऊंचाई मापी जाती है, जबकि टैकोमीटर यंत्र से विमानों या मोटर बोटों की गति मापी जाती है। और पारा जो है तरल धातु है जिसे क्विक सिल्वर के नाम से भी पुकारा जाता है और यह थर्मामीटर, बैरोमीटर, मैनोमीटर और अन्य उपकरणों में प्रयुक्त होता है। इसके अलावा ये जो गैनियोमीटर है इससे क्रिस्टल का कोण मापा जाता है और गैसों का भार और घनत्व ज्ञात करने वाला जो यंत्र है उसे एरोमीटर कहा जाता है। इसके अलावा ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र को ऑडियोमीटर कहा जाता है। और आगे हम बात करें तो जो पौधी, जो पौधे होते हैं उनकी वृद्धि को मापने वाला यंत्र को केस्कोग्राफ कहा जाता है, जबकि यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने वाले यंत्र को डायनेमो कहा जाता है। जबकि किसी भी विलयन में शर्करा की मात्रा को ज्ञात करने वाले यंत्र को सैक्रोमीटर कहा जाता है और इसका प्रयोग जो है शराब के कारखानों में किया जाता है। और जो द्रव्य की श्यानता होती है तो श्यानता को मापने वाले यंत्र को, तो हम बात कर रहे थे द्रव्य की श्यानता मापने वाले यंत्र के बारे में जिसे कि विस्कोमीटर कहा जाता है। इसके अलावा ये जो सात रंग हैं प्रकाश के, उसके बारे में सबसे पहले न्यूटन ने पता लगाया था और प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में छः बिलियन मील की दूरी तय की जाती है, यानी कि प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में जो दूरी तय की जाती है उसे प्रकाश वर्ष कहा जाता है। जबकि रेडियो एवं बेतार के तार की खोज जो है जे एफ मार्कोनी की ने की थी। और तांबा जो है विद्युत का सुचालक होता है, जबकि सोना ताप, ताप का कुचालक होता है। और जो रेडियो तरंगें होती हैं ये पृथ्वी पर आयन मंडल से परावर्तित होती हैं। इसके अलावा ये जो परम ताप है, परम ताप पर गैस के अणुओं का जो वेग है वो शून्य हो जाता है और गंदे जल में मिट्टी का तेल डाल देने पर जो उसका पृष्ठ तनाव है वो घट जाता है, जिससे कि उस पर बैठे बैठे जो मच्छर वगैरह होते हैं वो मर जाते हैं। इसके अलावा दूध से क्रीम को अलग करने पर दूध का घनत्व बढ़ जाता है और ध्वनि को दूर स्थान तक ले जाने वाला यंत्र मेगाफोन है। इसके अलावा ध्वनि का जो मस्तिष्क में प्रभाव होता है वो लगभग एक बटे दस सेकेंड तक और जबकि जो टेप रिकॉर्डर होता है तो टेक टेप रिकॉर्डर पर आयरन ऑक्साइड की एक पतली परत चढ़ी होती है। इसके अलावा जो गैस होते हैं तो गैसों में ध्वनि का संचरण जो है अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में होता है और एक हार्स पावर में 746 वाट होते हैं। इसके अलावा डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा किया गया था और रेडियम की खोज जो है मैडम क्यूरी ने की। और ये जो सेमोफार होता है, सेमाफोर एक ऐसी संचार प्रणाली होती है जो कि संकेत विधि से सूचना देने के काम में आती है। इसके अलावा जो वायु के बुलबुले होते हैं ये जल में अवतल लेंस की भांति व्यवहार करते हैं। और इसके अलावा ये जो विद्युत फ्यूज है जो कि तांबा, टिन, सीसा और मिश्र धातु से बना होता है और इनका गलनांक जो है कम होता है। और विद्युत बल्ब का आविष्कार थॉमस एल्वा एडिसन ने किया था, जबकि विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है वो टंगस्टन धातु का बना होता है। और एक्स किरणों के बारे में हम बात करें तो ये ऐसी किरणें होती हैं जिनका तरंग दैर्ध्य पराबैंगनी विकिरण व गामा किरणों के बीच होती है और इसकी खोज डॉक्टर डब्ल्यू रोंटजन ने की थी। जबकि ऊष्मा जो है ये एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो कि दो वस्तुओं के बीच उनके तापांतर के कारण प्रवाहित होती हैं। इसके अलावा ये जो पृथ्वी का पलायन वेग है वो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड है, लगभग सात मील प्रति सेकंड है। इसके अलावा जो रडार है तो उसमें स्थित वस्तु और उसकी स्थिति का पता लगाने के लिए रेडियो तरंग का प्रयोग किया जाता है। और वायुमंडल में जो नमी उपस्थित होती है उसको आर्द्रता कहा जाता है। और जो प्रकाश की तरंगें हैं ये ध्रुवण या पोलराइजेशन का गुण प्रदर्शित करती हैं। इसके अलावा जो आकाश का नीला रंग है वो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होती है। और जो बुनकर हैं उनके द्वारा विभिन्न प्रकार के रंगीन डिजाइन को देखने के लिए कैडिलोस्कोप का उपयोग किया जाता है। यानी कि अपने कपड़े में जो देखे होंगे बहुत सारे डिजाइन होते हैं, तो ये देखा जाता है कैडिलोस्कोप के माध्यम से। और जो व्यतिकरण का सिद्धांत है उसे थॉमस यंग ने प्रतिपादित किया था, जबकि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज ऑर्स्टेड के द्वारा की गई थी। और पृथ्वी द्वारा जो सूर्य का चक्कर लगाने में किया गया कार्य है उसका मान शून्य होता है, जबकि चाबी जो है उसमें भरी हुई चाबी भरी हुई घड़ी में स्थितिज ऊर्जा संचित रहती है। इसके अलावा जो मोटर है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। और प्रकाश के अपवर्तन की अगर हम बात करें तो जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं। तो ये जो घटना है इसे ही प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। और जो घड़ी में ऊर्जा की बात करें तो वो जो चाबी भरी जाती है वो स्थितिज ऊर्जा के रूप में घड़ी में संचित रहती है, ठीक है। और ये जो स्थायी चुंबक है तो स्थायी चुंबक निर्माण में स्टील का प्रयोग किया जाता है, जबकि विद्युत चुंबक बनाने में कच्चे लोहे का प्रयोग किया जाता है। ये जो रेडियो धार्मिकता का गुण है इसकी खोज हेनरी बेकरेल के द्वारा की गई थी और मानव निर्मित जो प्रथम तत्व है वो पोलोनियम है। जबकि जर्मन सिल्वर की अगर हम बात करें तो इसमें 60% कॉपर, 25% जिंक और 15% जो है निकिल होता है। इसके अलावा सर्वाधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व जो है वो फ्लोरीन है, जबकि सर्वाधिक वैद्युत धनात्मक तत्व वाला जो तत्व है वो फ्रेंसियम है। यानी कि जो सबसे अधिक वैद्युत धनात्मक तत्व है वो फ्रेंसियम है। इसके अलावा ये जो अल्फा कण है ये हीलियम नाभिक के समकक्ष होते हैं और जो बीटा कण है ये इलेक्ट्रॉन के समकक्ष होते हैं, जबकि पोलोनियम के सबसे अधिक समस्थानिक होते हैं जिसकी संख्या 27 है। और सल्फ्यूरिक अम्ल को आइल ऑफ विट्राल भी कहा जाता है। और पोटेशियम नाइट्रेट जिसका फार्मूला के एन ओ थ्री है इसे नाइटर या सोरा भी कहा जाता है और इसका प्रयोग जो है विस्फोटकों के रूप में किया जाता है। तो साथियों ये था सामान्य विज्ञान पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जिनसे मध्य प्रदेश पीएससी 2023 में एक आध दो सवाल जरूर पूछे जा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम आया हो और आपको पसंद आया हो। तो ऐसा हुआ हो तो ज़रूर चैनल को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार, जय हिंद।